उज्जैन में बीएससी नर्सिंग के छात्रों ने शनिवार को प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव के घर का घेराव कर प्रदर्शन किया। छात्रों की मांग थी कि उनकी परीक्षाएं शीघ्र कराई जाएं, अन्यथा प्रदेश के हजारों छात्र छात्राएं मतदान में भाग नहीं लेंगे। मंत्री मोहन यादव ने कोर्ट और सरकार से चर्चा कर उचित हल निकालने की बात कही है।
मध्य प्रदेश के नर्सिंग कॉलेज में पढ़ने वाले प्रथम सेमेस्टर के हजारों छात्राओं की परीक्षा पिछले 3 सालों में नहीं कराई जा रही है। लिहाजा छात्र 3 साल से एक ही कक्षा में पढ़ने को मजबूर हैं। छात्रों द्वारा परीक्षा कराने की मांग लगातार की जा रही है, लेकिन आज तक परीक्षाएं आयोजित नहीं की गई हैं, जिसके चलते शनिवार को एक बार फिर नर्सिंग के छात्र छात्राओं ने उज्जैन में उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव के घर का घेराव कर नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया।
से हमने बात की है, लेकिन उन्होंने हमको आश्वासन नहीं दिया, उन्होंने हमको पूरा ये नहीं बताया कि आपकी एग्जाम हो जाएगी। उन्होंने ठीक से बात नहीं की अभी हमसे। यहाँ उज्जैन में लगभग कुछ हजारों छात्र हैं, यहाँ 10 से 15 कॉलेज ऐसे हैं MPMSU university वाले। सभी छात्र परेशान है कि एग्जाम हो एग्जाम हो। जब इनको एग्जाम नहीं लेना है तो हमें जनरल प्रमोशन दो। हम 3 साल से एक ही क्लास में तो नहीं रह सकते ना।
हमें ये है कि हमारी एग्जाम टाइम पे हो बस, और कुछ नहीं चाहते हम लोग, इतना सा चाहते हैं। जो हमारे सीनियर है थर्ड ईयर वाले, उनके अभी फर्स्ट ईयर की एग्जाम नहीं हुई है, अभी फोर्थ ईयर में जाके वो निकल जाएंगे, उनका फ्यूचर खराब हो रहा है, हमारा खराब हो रहा है, सबका।
क्या कारण है एग्जाम नहीं होने के?
अब वो हमें नहीं पता है उनका क्या है, हम लोगों को इतना नहीं पता है, बस बता रहे हैं कि फर्जीवाड़ा हुआ है, फर्जी कॉलेजेस है, तो हमें थोड़ी ना पता था कि कौन सा कॉलेज फर्जी है कौन सा नहीं है। जो सही है उनके स्टूडेंट का भी, उन कॉलेज के स्टूडेंट का भी भविष्य बर्बाद हो रहा है।
मैं यहाँ पर
हम माननीय मंत्री जी के पास आए थे आशा देने कि हम लोगों की एग्जाम करवाए।
क्या कहा?
कुछ नहीं बोला, इतना कोई उन्होंने एकदम सटीक आंसर नहीं दिया है, बस आश्वासन दे दिया है कि हाँ करवा देंगे।
बता दें, छात्र छात्राएं हाथों में तख्तियां लेकर प्रदर्शन करते दिखाई दिए। छात्रों ने मंत्री से मिलकर परीक्षा कराने की बात कही। इस पर मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पूर्ण सहयोग देने का आश्वासन दिया है। उज्जैन से mradubhashi के लिए अमृत बैंडवाल की रिपोर्ट।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, mradubhashi से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।